तो सबसे एहम चीज क्या है सुबा सुबा क्या करना होगा योगा योगा एक ऐसी चीजह जिससे आप फिट रह सकते हैं हमेशा चलिए आपको दिखाते हैं आज का कौन सा आसन है आपको कैसे हिसे करना है हमारी इस रिपोर्ट के जरीए देखिए हमारी दूसरे स्टूडियो म हमारी योग टीचर मौझूद है नमस्कार मैं हूँ रजनी मंध्यान खुबसूरत रहना किसको अच्छा नहीं लगता मांसिक और शारीरी खुबसूरती के लिए आई आज हम कुछ योग सीखें जिससे हमें मांसिक और शारीरी खुबसूरती मिलती है पहला आसन हम करेंगे प दोनों बाइसिप्स आपके कान से लग जाएं इस स्थिती में तीन से पांट सेकंड होल करेंगे और धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपनी हथेलियों को धीरे से वापिस ले आएंगे और दूसरा आसना आजहम करेंगे उत्तान पादासन जिसके लिए आप अपनी योग सेकंड के लिए उसके बाद अपने पैर को बिकुल सीधे तानते हुए 60 डिगरी पर होल करने की कोशिश इसके बाद याथा संबभ जितना आप उपर उठा सकते अपने पैर को लग भग 90 डिगरी तक होल करनी की कोशिश करेंगे धीरे धीरे अपने पैर को 60 डिग्री पे वापिस ले आएंगे उसके बाद 30 डिग्री और धीरे से रिलेक्स कर देंगे यही क्रिया दूसरे पैर से दोहराएंगे पहले आप अपने पैर को 30 डिग्री पे होल्ड करेंगे उसके बाद 60 degree ले जाकर तकम से कम 3-4 second का hold उसके बाद maximum यानि अपने पैर को आप जितना उपर उठा सकते हैं लगभग 90 degree तक उठाने की कोशिश धीरे धीरे इस पैर को भी वापस 60 degree ले आएंगे इसके बाद 30 degree पे hold 3-4 second का और धीरे से अपने दोनों पैरों को रख देंगे कुछ दिन तक आप धीरे धीरे एक सिंगर लेक्से प्रयास करने के बाद यही आसन को दोनों पैरों से करने की कोशिश करेंगे इसके लिए दोनों पैरों को 30 degree उठाएं इसको 3-5 second hold करने की कोशिश धीरे से दोनों पैरों को 60 डिगरी पे ले जाएं यहाँ पे भी 3 से 5 सेकंड होल्ड करने की कोशिश इसके बाद अपने पैरों को आप जितना उपर लगबग 90 डिगरी तक उठा सकते हैं यहाँ पे उठा के होल्ड करेंगे धीरे धीरे फिर से 60 डिगरी वापिस लोट आएंगे यहाँ पे 3 से 4 सेकंड का होल्ड फिर से हम 30 डिगरी पैरों को रोकने की प्रयास करेंगे और यहाँ पर भी 3 से 4 सेकंड होल्ड करने की कोशिश और इसके बाद धीरे से सांस को छोड़ते हुए दोनों पैरों को वापिस ले आएंगे तो हमारे दर्शक न्यूज भी देखें न्यूज के साथ साथ योग भी करते रहें सुबा का वक्त है तो आज हमारी योग टीचर ने आपको बताया कि कौन सा आसन करना है वक्तिक ब्रेक का है